पठान के फिल्म मेकर Siddharth Anand इन दिनों खूब चर्चा में बने हुए हैं। बीते दिनों उनकी फिल्म पठान बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई थी। इस फिल्म ने टिकट खिड़की पर धमाकेदार कमाई की। बीते साल एक के बाद एक फ्लॉप हो रही फिल्मों की धारणा को तोड़ते हुए ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर छा गई। पठान के लिए शाहरुख खान के फैंस पागल हो रहे थे। पठान के डायरेक्टर Siddharth Anand ने वॉर और बैंग बैंग जैसी सुपरहिट फिल्में भी दी हैं और अब वो फाइटर जैसी फिल्म के लिए भी तैयार हैं। बीते दिनों की खबर आ रही थी कि वो Krrish 4 का डायरेक्शन भी करने वाले हैं। अब Rakesh Roshan ने इस पर रिएक्शन दिया है और पूरी सच्चाई का खुलासा किया है। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते कई दिनों से ऐसा बताया जा रहा है कि Siddharth Anand Hrithik Roshan की much awaited film Krrish 4 की कमान संभाल सकते हैं। रिपोर्ट की माने तो ये एक सुपर हीरो फिल्म है जिसके लिए एक ऐसे डायरेक्टर की जरूरत है जो इस बड़े स्केल की फिल्म को सहजता के साथ संभाल सके। अब क्रिश फ्रेंचाइजी के डायरेक्टर Rakesh Roshan ने इन सभी दावों को खारिज कर दिया है। जी हां, Siddharth Anand को लेकर किए जा रहे ये सारे दावे झूठे हैं। Rakesh Roshan से एक इंटरव्यू के दौरान इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने हंसते हुए कहा, मैं तो पहली बार ऐसी बात सुन रहा हूं। हालांकि उनके रिएक्शन ने इस बात को साफ कर दिया है कि Krrish 4 का डायरेक्शन वही करते हुए नजर आने वाले हैं। बता दें कि Rakesh Roshan ने क्रिश की हर सीरीज का डायरेक्शन किया है। ऐसे में कहा जा रहा है कि फिलहाल Rakesh Roshan और Hrithik Roshan दोनों इस फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं। जैसे ही स्क्रिप्ट फाइनल हो जाएगी वैसे ही फिल्म का ऐलान कर दिया जाएगा और इस फिल्म का डायरेक्शन कोई और नहीं बल्कि Rakesh Roshan खुद ही करेंगे। बात करें Hrithik Roshan की तो ऋतिक को हाल ही में south Indian film Vikram Vedha में देखा गया था जो बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। इस फिल्म को बनाने में डायरेक्टर ने खूब पैसा लगाया था। हालांकि फिल्म को लोगों ने रिजेक्ट कर दिया जो Hrithik Roshan के करियर के लिए बेहद खराब साबित हुई है। ऐसा इसलिए भी क्योंकि इस फिल्म से पहले Hrithik Roshan को वॉर में देखा गया था जो एक ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। खैर, Rakesh Roshan ने अपने बीते इंटरव्यू में ये क्लियर कर दिया था कि अभी Krrish 4 को बनने में काफी टाइम लगने वाला है और इसकी रिलीज भी काफी दूर है। इस फिल्म की शूटिंग साल 2024 के बाद शुरू की जाएगी। वैसे आप लोग Hrithik Roshan की वैसे आप लोग Hrithik Roshan की Krrish 4 का कितनी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, शेयर कीजिएगा अपने जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में।